आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इस question we have given if the surface is smooth the acceleration of block M2 will be तो यहाँ पर देखो हमें है कि M2 block कुछ A acceleration से नीचे की तरफ गया होगा तो M1 block को देखो इस direction में जाना पड़ा होगा महा लेता हूँ कुछ acceleration A dash से तो पहले A dash और A के बीच में आपको relation चाहिए होगा उसके लिए यहाँ पर देखो इस string में tension कितना होगा T तो यहाँ पर देखो इस string में tension T आएगा इस string में same tension T होगा क्योंकि यह एक single string थी इस वाली string में tension कितना हो जाएगा 2T तो यहाँ पर देखो acceleration और tension का multiplication रहता है string constant अगर लगाओ तो वो constant रहता है तो यहाँ पर देखो M2 block का acceleration A है M2 जिस string से बदा हुआ तो उसमें tension कितना है 2T तो यहाँ पर देख सकते हो A into 2T एक इसके बराबर होगा देखो M1 block किस string से बदा हुआ उसमें tension कितना है T और M1 का acceleration कितना है A dash तो यहाँ पर देखो T into A dash के बराबर होगा clear? यह हमारा एक short method था बाकी इसको आप L1, L2, L3 मान के differentiate करके भी A1 और sorry A और A dash में relation निकाल सकते थे तो अब देखो T से T cancel हो जागा it means A dash की value किसके बराबर हो जाएगा 2A के बराबर होगा यहाँ से एक result निकला अगर M2 block A acceleration से नीचे जाएगा तो M1 block देखो जिसका acceleration मैंने A dash माना था उसकी value किसके बराबर होगी A dash equals to 2A अब दोनों block का FBD बना लो यहाँ से आपको A की value मिल जाएगी A ही तो M2 block का acceleration था तो देखो M2 अगर नीचे जाएगा तो उसका weight M2G नीचे की तरफ लग रहा होगा अगर मैं M2 block का बाहर FBD बनाता देखो M2G system से connect था उसमें tension 2T उपर की तरफ होगा उसका weight M2G नीचे की तरफ लग रहा होगा और यह block देखो A acceleration से नीचे की तरफ जा रहा था इस block का mass कितना है M2 तो इस पे net force balance कर दो net force downward direction में जा रहा था मतलब M2G tension जो उपर 2T लग रहा था तो इस M1 block पे सिर्फ और सिर्फ एक ही tension लग रहा जिसके वज़े से यह A' acceleration से आगे की तरफ जा रहा था तो net force इसमें कितना है T इस इकल्स तो कितना हो जाएगा mass M1 into acceleration A' और A' के value किसके बराबर है 2A की तो यहाँ पे देखो यह T के value आ गई देखो equation 2 से M1 into 2A is equals to यहाँ पे किसके बराबर हो जाएगा M2A के बराबर तो यहाँ पे solve करोगे M2G minus यहाँ पे कितना हो जाएगा मारे पाद देखो 2 into 2 कितना हो जाएगा 4 directly अगर 2 से अंदर multiply करोगे तो value कितनी हो जाएगे मारे पाद देखो 4M1A is equals to यहाँ पे कितना हो जाएगा M2A अब यहाँ पे solve कर लो M2G is equals to A वाले time को एक साथ रखोगे तो यहाँ पे आ जाएगा M2A plus 4M1A यहाँ पे हमें A चाहिए था तो यहाँ पे देख सकते हो M2G is equals to अगर आप A common लोगे तो यहाँ पे क्या बचाएगा M2 plus 4M1 और यहाँ पे देखा हमारे पास A common आ जाएगा तो A क्या था? acceleration of block M2 तो A is equals to यहाँ पे जो A की value आएगी finally वही हमारा answer हो जाएगा तो A equals to कितना हो जाएगा? M2G divided by यहाँ पे लिख सकता हूँ 4M1 plus M2 यह हमारा जो block M2 था उसका acceleration आ जाएगा अगर आपसे पूछा जाता block M1 का acceleration बताईए तो इसमें क्या करते हैं? आप 2 से multiply कर देते तो कि block M1 का acceleration 2A के बराबर था block M2 का acceleration हमसे पूछा गया था उसकी value कितनी थी? A और A की value आप calculate कर चो कितना है? M2G divided by 4M1 plus M2 तो M2G divided by 4M1 plus M2 option number 1 में है यहाँ पे 2M2G है इसके जैसे गलत होगे यहाँ भी 2 आ रहा उपर तो यह सब सारे हमारे पास गलत है Thank you